पूरी दुनिया में एक बार फिर कोरोना वायरस के मामले तेजी से बढ़ने लगे हैं। हालांकि वैक्सीन लगने की वजह से लोग राहत की सांस ले रहे हैं और अपनी बारी का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। अगर आप भी कोरोना वायरस की वैक्सीन लगवाना चाहते हैं तो आपको कुछ बातें ध्यान में रखने की जरूरत है। Health experts ने ऐसे काम बताए हैं जो वैक्सीन लगवाने के चौबीस घंटे पहले बिल्कुल नहीं करने चाहिए। दर्द की कोई दवा ना ले। हल्के फुल्के दर्द में लोग अक्सर कोई भी आम पेन किलर खा लेते हैं, लेकिन अगर आपको वैक्सीन लगवानी है तो इसके चौबीस घंटे पहले किसी भी तरह के दर्द की दवा ना खाएं। डॉक्टर्स का कहना है कि दर्द की कुछ आम दवाएं वैक्सीन के प्रति इम्यून सिस्टम रिस्पॉन्स को कम कर सकती हैं। शराब ना पिएं। वैक्सीन लगवाने के पहले अल्कोहल बिल्कुल ना ले। डॉक्टर्स का कहना है कि शराब की वजह से आपको डिहाइड्रेशन और हैंगओवर हो सकता है, जो वैक्सीन को बेअसर कर सकता है। देर रात तक ना जागे। वैक्सीन लगवाने से एक रात पहले देर रात तक ना जागे। हेल्थ एक्सपर्ट्स का कहना है कि अच्छी और पूरी नींद लेने से शरीर का इम्यून सिस्टम वैक्सीन के प्रति अच्छा रिस्पॉन्स देता है। कोई अन्य वैक्सीन ना लगवाएं। आमतौर पर कोई भी दो वैक्सीन एक दिन में लगवाई जा सकती है, लेकिन कोरोना वैक्सीन के मामले में डॉक्टर्स ऐसा करने से मना कर रहे हैं। अगर आपको फ्लू की या फिर कोई अन्य वैक्सीन लगवानी है तो फिर आपको कम से कम चौदह दिनों के बाद ही कोविड वैक्सीन लगवानी चाहिए। किसी तरह की लापरवाही ना करें। वैक्सीन लगवाने जाते वक्त भी आपको कोरोना को लेकर सावधानियां बरतनी चाहिए। कोई भी वैक्सीन इम्यूनिटी बनाने में समय लेती है, इसीलिए इस दौरान किसी भी तरह की लापरवाही ना करें। मास्क जरूर पहने, ट्रैवल करने से बचें, भीड़भाड़ वाली जगहों पर ना जाएं। Video desk Amar Ujala dot com.
Download करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।